उन्रावर्तन एक प्रश्ण नमबर एक प्रश्णों के उत्तर दीजिए एक मनुष्य क्या क्या कर सकता है उत्तर दर्ती और आकाश को एक कर सकता है इस प्रकार मनुष्य असंभव लगने वाले काम भी कर सकता है दो बेटी की क्या क्या तमनाय है उत्तर बेटी तारा बनना चाहती है वह दर्ती पर चांद की तरह चमकना चाहती है उसकी इच्छा दुनियरुपी बाग में खिलने वाला फूल बनने की है वह तितली बनकर हवा को चुमना चाहती है इस तरह बेटी के दिल में कहीं तरह की तमनाये हैं तीन राज काज का काम कैसे अच्छी तरह से चल सकता है उत्तर हजरत अली राज काज के लिए राज की मौंबती जलाते थी अपना काम करने के लिए वे राज की मौम्बत्ती बुजा कर अपनी मौम्बत्ती जलाते थे नीजी काम के लिए राज की मौम्बत्ती जलाना उनकी नजर में चोरी और हराम खोरी थी यदि हजरत अली जैसी प्रामानित्ता रखी जाए तो ही राजगाज अच्छी तरह से चल सकता है चार, चौथी स्त्री का बेटा सच्मुझ ही रा था, क्यों? उत्त, चौथी स्त्री का बेटा बहुत ही सीधा, साधा और सरल स्वभाव का था उसने देखा कि मा सीर पर पानी से भरा गड़ा उठाए आ रही है तो उसने अंदेखा नहीं किया वह मा के पास गया और गड़े को उसके सीर से उतार कर अपने सीर पर रख लिया गड़ा लेकर वहाँ घर की तरफ चल पड़ा इस तरह अपनी मां के प्रती सच्चा सिवा भाव दिखा कर उसने खुद को सच्चा हिरा साभी कर दिया पांच आप माता पिता को कौन-कौन से काम में मदद कर सकते हैं उत्तर मैं मा के कहने पर बाजार से जीजे लाता हूं इन जीजो में शाक, सबजी, दवाईया, फॉल तथा अन्यवस्तुय होती हैं मैं गर की साफसफाय में भी मा की मदद करता हूं पिताजी के लिखे पत्र डाग खाने की पत्र पेटी में डाल आता हूं दोबी के यहां से उनके कपड़े ले आता हूं उनके कहने के अनुसार खाने पिने की चीजे लाता हूं इस प्रकार गर में मैं अनेक कामों में अपनी माता पिता की मदद करता हूं मित्रों आप अपने माता-पिता को इसके लावा और भी कहीं सारे काम हैं जिसमें आपको मदद करनी और आप करते भी हैं प्रश्ण नमबर 6 डॉक्टर कलाम ने इमेल से हमें क्या सीख दी हैं उत्तर डॉक्टर कलाम कहते हैं कि हम सरकार चुनने के लिए मतलान कर निश्चिंद न हो जाएं हम ऐसा न सोचे कि अब हमारी सारी जिम्मेदारियां चुनी हुई सरकार उठाएगी हमारे सारे काम सरकार करेगी और हमें कागज भी कुड़ेदान में डालने की तकलीफ नहीं उठानी है सामाजिक समश्याओं के बारे में भी हमें अपना स्वार्च नहीं देखना है बाहर से देख का विरोध कर चुपके से देख ले लेना बहुत ही गलत बात है इस तकार इमेल से डॉक्टर कलाम ने हमें एक सच्चे नागरिक के रूप में अपनी जिम्मेदारियां निबाने की सीख दी है प्रश्णा नमबर दो रूप रेखा के अधर पर कहाने लिखी है मित्रों यहां रूप रेखा दी गई है उसे पढ़कर हमें कहाने की रचना करनी है एक चरवाहा जंदल में बकर्या चिराने जाना एक बकरी का दूर चले जाना बेडिये का आना बकरी को खाने की इच्छा बकरी को गाना गाने की इच्छा मैं मैं करना आवाद सुनकर चरवाह का लाठी लेकर आना बेडिये का भाग जाना बकरी की जान बचना सीख कहानी को उचित शिर्शक दीजिए मित्रों यहां जो रूपरेखा हैं उसे अच्छी तरह से पढ़िए और कहाने का विस्तार कीजिए यहां देखिए मैंने जो कहाने लिखी वद्यार से पढ़िए सिर्शक पहले हमें देना है बकरी की चतुराई फिर हमें कहाने का विस्तार करना है एक चरवाह था वह रोज बकरिया चराने के लिए जंगल में जाता था एक दिन एक बकरी घास चरते चरते कुछ दूर निकल गई उसने किसी के गुर्राने की आबाद सुनी उसने सीर उठा कर देखा तो सामने एक बेडिया खड़ा था बेडिया बोला मुझे बड़ी भूक लगी है अच्छा हुआ तू यहां आ गई अब मैं तुझे खाऊंगा बकरी पॉले तो बहुत गबराई फीर उसने हिम्मत से काम लिया वह बोली आप मुझे खाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं परन्तु पॉले आप मेरा एक गाना सुन लीजिए बेडिया बोला चलो ठीक हैं सुना तू अपना गाना बकरी जोर जोर से मैं मैं करने लगी आवाद सुनकर चरवाहा लाठी लेकर वहां पहुचा उसे आता देखकर बेडिया बाग गया और बकरी की जान बच गई फिर अंद में हमें सीख लिखनी है कि इस कहाने से हमें क्या सीख नेती हैं मित्रों हमें इस कहाने से सीख मिलती हैं कि मुसिबत आने पर गबराना नहीं चाहिए हिम्मत और जुक्ती से काम लेने पर मुसिबत दूर हो सकती है प्रश्न नमबर तीन अपने विद्याले में मनाएगे प्रजासत्ताक दिम के बारे में जानकारी देता हुआ पत्र अपने मित्र को लिखिए पत्र लेखन अपने विद्याले में मनाए गए प्रजासत्ताक दिन के बारे में जानकारी देता हुआ पत्र अपने मित्र को लिखिए पत्र लिखते समय हमें पहले पता लिखना है 23 मात्रुस्री सोसाइटी करमसर 308-325 फिर दिनांग 15 जन्वरी 2021 फिर हमें लिखना है संबोधन प्रियमित्र शुबाश अभिवादन करना है जय बारत कुछ दिनों से में प्रजास्त्ताक दिनके कारेकरमों की तैयारे में लगा हुआ था इसलिए तुमारे पत्र का उत्तर देने में देरी हो गई इस बार हमारे विद्याले में 26 जन्वरी के कारेकरम बहुत शांदार रहे विद्यले का प्रांगन चारो ओर से सजाया था महराज स्री मुरारेदास जी को विशेश आमंत्रित के रूप में बुलाया गया था उन्होंने ही कारेकरम की अध्यक्षता की थी सुबह साधे आट बजे महराज स्री ने राष्टर द्वर्ज फहराया राष्टर गीत के बाद अध्यक्ष महदय ने अपनी संग्षिप्त भाषण में हमें प्रजा सत्ता शब्द का अर्थ और इसका महत्व बताया उन्होंने कहा कि सच्चे और जागरूब नाकरी की ही प्रजा सत्ता को सफर बना सकते हैं इसके बाद विद्यार्थियों ने कई सुंदर करेक्रम पेश किये हम भारत के लाल करेक्रम में विद्यार्थियों ने सहीद देश बक्तों को बहुत अच्छी तरह से पेश किया इसमें मैं बगत्सी बना था, राश्यागीच परदा में भी मुझे प्रथम पुरुसकार मिला, अंत में हमारे अचार्य स्री ने महराज स्री का अभार्यत किया, बंदे मात्रम के साथ करक्रम समाप्त हुआ, इस बार इंतिहान में कमकस के तैयारी करना, मैंने भी तैयारी को प्यार, तुमारा मित्र कमलेश, प्रश्ण नंबर चार, सब्द कोश की सहायता से निमल लिखी शब्दों के तुरंत पहले और तुरंत बाद में आने वाले शब्द लिखी, मित्रों यहां जो शब्द दिये गए हैं, उसे में शब्द कोश में से देखकर बताना है कि ग पिछ्वण के आगे और पीछ्छान आने वाले रॉसर करने यहां देखे, गाव शब्द के आगे आता है गांभीर्ययं और गाउतर के बैसे लक्रों रानेकि इस в आया कशाई सब्द के आगे शब्द कोश में होता है कशा और उसके बाद होता है कशा मित्सा कश है तीसरा हश्य तो उसके आगे श्ब्ड होगा हसील और उसके बाद में हश्यास पड है चौता सबद अभ्यस है उसके आगे सब और हमें मिलेगा असक और बाद में अभ्यक्षिया बीर पांचमा सब्द समुदाई तो сможh में हमें समुदाई के आगे का शब्द मिलेगा समूदय और समूदय के बाद सब्द मिलेगा समूदित इस प्रकार हमें शब्द लिखने हैं प्रश्ण नंबर पांच निम्नलखित शब्दों को संग्या सर्वना और विशेशन में वर्गी कृत किजिए मित्रों यहां जो शब्द दिये गए हैं हमें उन्ह ग्रुद करना है यहां देखिए संग्या सर्वनाम विशेशन संग्या में कौन से शब्द है तो नर्मदा वई सैना अगनी मनुश्यता यह शारे शब्द शैन्या सब्द हैं शरवनाम क्या जिसको हम यह को विशेशन थोड़ा ज्यादा सुन्दर सात्वा कहीं तीनों मोटा ये शारे शब्दा विशेशान हैं यहां जो शब्दा दिये गए हैं हमें इसी तरह वर्गिकृत करना है प्रास्ना नमबर छो नीम्नलिके कावेपंक्तियों का भावार्थ लिखी ये मित्र यहां कावेपंक्ति दी गई आ उसका भावार्थ directing लिखना है धर कि सा धिये तूहिं अगनी साविर तू जो चाहें काल को भी थां ले इस पंक्तिका भावार्थ हैं है मनुष्या तुझमे दर्ती जैसे दीरज है तुझ में अगनी जैसे शक्ती है तू चाहे तो काल को भी रोक सकता है दूसरे पंक्ती निज को तू जान जरा शक्ती पहुचान तेरी वाणी में युग का अहवान है रे इसका बावार्त है तू अपने शक्ती को पहुचान तेरी वाणी में युग क की ललकार हैं तेरी आवाज सारे युग की आवाज हैं